दोस्तों, हमारे यहाँ वो कहावत है कि कुत्तों को घी हजम नहीं होता। अब इस कहानी में कुत्ता कौन है और घी देने वाला कौन है, ये आप स्वयं निर्धारित कीजिएगा। जनाब, भारतीय नौसेना के पास जंगी जहाज था। 2006 में, आज से 17-18 साल पहले, आईएनएस तारमुगली भारत ने सजा सवार के मालदीव को दिया। बीच बीच में इस जहाज के मेंटेनेंस और रिपेयर की जो भी समस्याएं थी वो भी हमने सॉल्व करी। साल 2018 में इसको फिर रिपेयर किया, फिर सौंप दिया मालदीव को। उनका काम सिर्फ इतना था कि साहब ईंधन डालो और जहाज को इस्तेमाल करो, लेकिन उनसे ये तक नहीं पचा मालदीव की नई सरकार की बात नहीं कर रहे हैं, पिछली सरकार ने मई महीने में आईएनएस तारमुगली को लौटा दिया। भारतीय नेवी ने इंस्पेक्शन किया तो उन्होंने पाया कि थोड़ा बहुत खर्चा कर लेंगे और जहाज फिर तैयार हो जाएगा। अब दोस्तों आप देख लीजिए, आईएनएस तारमुगली जो कि डीकमीशन कर दिया था मालदीव ने, जो कबाड़ बन गया था, आज वो फिर से भारतीय नौसेना की सेवा में आ गया है। रही बात इस आईएनएस तारमुगली की, तो इस जहाज को बनाया किसने था जनाब? तो जवाब है गार्डन रीच शिप बिल्डर्स ने। दोस्तों ये कंपनी हम लगातार कवर करते रहे हैं और पिछले पांच सालों में आप देख लीजिए गार्डन रीच शिप बिल्डर का शेयर सात गुना बढ़ा है। भारतीय नौसेना की बढ़ती हुई शक्ति से आपको भी मुनाफा हो सकता था जीआरएसई के जरिए। जीआरएसई की ये कहानी खत्म नहीं हुई है जनाब। पॉइंट यह है कि जियोपॉलिटिक्स का जो भी एक खेल चल रहा है उससे आपका कल्याण हो सकता है, साथ में कमाई भी हो जाएगी। इसलिए शू पॉलिश अपने मुंह पर लगाए बैठे जो मालदीव के राष्ट्रपति हैं, उनको ये बात समझ में आना चाहिए कि आप जो भारतीय नौसेना, भारतीय प्लेटफॉर्म लौटाने की बात करते हो, उससे हमारा कोई नुकसान नहीं होगा। वो जो हेलीकॉप्टर हैं, डॉर्नियर एयरक्राफ्ट हैं, वो तुरंत तत्काल भारतीय नौसेना की सेवा में लग जाएंगे। तो वहां पर India आउट कैंपेन चल रही है, तो हमारे कई दर्शकों ने हमारी हाँ में हाँ मिलाई है कि India आउट कैंपेन अगर लागू होगी तो शत प्रतिशत लागू होगी। मालदीव में भारत का जो भी पैसा है वो आउट होगा, वो भारत लौट के आएगा। मालदीव में जो भी भारत का सामान जाता है भविष्य में जाएगा, वो सब लौट के आना चाहिए। टोटल 100% India आउट होना चाहिए। कि जनाब ऐसा तो हो नहीं सकता कि सपेरे जैसे मुंह वाले मोइज़ू साहब तय करें कि India की कौन सी सर्विस आउट होगी और कौन सी सर्विस बनी रहेगी। ये लड़ाई शुरू मालदीव ने की है, खत्म भारत ने करना चाहिए। दोस्तों मझगांव डॉक्स हो, गार्डन रीच शिप बिल्डर्स हो या IT stocks हो, भारतीय प्रगति से आपको प्रॉफिट मिलना चाहिए, किंतु वो प्राप्त करने के लिए एफडी बनवाने से काम नहीं चलेगा। आपको कुछ हुनर, कलाएं सीखनी होगी, इसलिए ध्यान रखिएगा। अगले सत्रह दिनों के बाद हमारे तीनों आत्मनिर्भर इन्वेस्टर, फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स की फीस डबल डबल होने जा रही है। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके आप अपना पसंदीदा आत्मनिर्भर इन्वेस्टर, फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।